क्या आप जानते हैं, जब मुसलिम महिलाओं की बोली लगाए गई थी on-line, बुली और सुली डील्स के जरिए, तो किस सरकार ने उन पर action लिया था? जी हां, महराश्च सरकार ने बुली और सुली डील्स जिसमें मुसलिम महिलाओं की बोली लगाए गई थी, उसमें गिरफतार किया था महराष्ट पुलीस ने इस मामले के आरूपियों को दूसरी बात भारती जनता पार्टी के प्रचार तंत्र के दो एहम चहरे हैं पहला कंगना रनावत और दूसरा रिपाब्लिक न्यूस के जो संपादक हैं अरनब गुस्वामी पिछले 5-6 सालों में इन दोनों ने बीजेपी के प्रचार को आगे करने में या बीजेपी का प्रचार तंत्र बनने में या बीजेपी का आईटी सिल बनने में थोड़ा सा भी गुरेजनी किया थोड़ी सी भी हिचक नहीं दिखाई है अरनब गुस्वामी करीब एक हफते तक उधव सरकार ने इस व्यक्ति को जेल में रखा था ना सिर्फ जेल में रखा था टी आरपी घोटाले में भी इस आदमी पर एक नहीं दो दो चार्चीट है और कंगनार नावत बीमसी ने इनके दफ्तर के एक हिस्से को बुल्डोजर से तोड़ दिया था आपके स्क्रीम्स वर नुपूर शर्मा नुपूर शर्मा के खिलाफ इस वक्त देश में सिर्फ दो जगाव पर एफाई आ रहे एक ममता बैनर जी के पश्यमंगाल में और गूसरा उद्धव ठाकरे की महराष्ट में जब ये तमाम चीजें हो रही हूँ तो जाहिर सी बात है उद्धव ठाकरे से नफरत लाजमी हो जाती है मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ मुसल्मान महिलाओं की बोली लगाई जाती है और देश के प्रदान मंत्री खामोश रहते हैं देश के ग्रह मंत्री खामोश रहते हैं और उद्धव ठाकरे जो बाला सहब ठाकरे की शिवसिना से निकल गारा हैं वो उन लोगों के खिलाब F.I.R. दर्श करते हैं उन लोगों को हिरासत में लेते हैं जिन्होंने मुसल्मान महिलाओं की शर्णाग बोली लगाए थी सब इस समाज में रहने वाला कोई भी वक्ती इसकी आलोश ना करेगा और जाहिसी बात है उस मुद्दे को लेकर लगातार भक्तों के भाश्वा प्रचार तंत्र के और भाश्वा निताओं के निशाने पर उधवठाक रहे थे ये बात हो जाईए कोरोना की लहर याद है किनी आपको कोरोना की लहर की दौरान जब भी आकड़े आते थे तो महराश्व नमबर एक पर होता था मगर क्या आप जानते हैं कोरोना की दूसरी लहर में जब उत्पर प्रदेश, गुजरात, मद्ध प्रदेश में लोग ऑक्सिजन की कमी, बेड्स की कमी की वज़ा से मर रहे थे, तब महराश्व में लगभग सुचारू ढंग से काम चल रहा था बाकाइदा अदालतों ने, एजनसीज ने, उद्धव ठाकरे सरकार की काम की तारीफ की थी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोविड को लेकर वहां रामराज जी चल रहा था, दिखकते थी मगर उद्धव ठाकरे में आलोचकों के खिलाफ कभी भी F.I.R. दर्ज नहीं कि जब की आप जानते हैं कि आदितनाथ के उत्तर प्रदेश में तो जब लाशों को जलाया जा रहा था तो उसे परदे से ठका जा रहा था, गंगा में लाशे बह रही थी, खुद प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने रोकर कहा था कि हिंदू जो हैं वो अपनी रीती रिवास से अपने परिजनों कांतिम संस्कार नहीं कर पाए गुजरात में एक एक अर्थी पर तीन तीन लों को जलाया जा रहा था एहम्दाबाद में अस्पतालों की बुरी हालत थी, ऑक्सिजन नहीं मिल रहा था यहां उत्तर्पदेश में नौइडा घाजियाबाद में बच से बत्तर हाला थे, दिल्ली के हाला थे मगर आप ऐसी तस्वीर महराश से नहीं देखते थे मैं फिर कह रहा हूँ, वहां हालात कोई बहुत अच्छे नहीं रहे होंगे मगर कभी भी उत्तर ठाकरे ने, ऑक्सिजन मांगने वाले पर FIR दर्ज नहीं किया, पुलीस ने केस नहीं किया और यह उत्तरपदेश में वुआ था आप बताईए न, ऐसे शक्से तो जाहिर सिबाथे भारती जन्दापाटी को नफरत होगी एक और सवाल पूछना चाहता हूँ महराष्ट और आम मराठी जो होता है, हिंदू धर्म के प्रती उसकी कटर आस्था रही है मगर आपने देखा होगा, महराष्ट के किसी भी शहर में कोई भी भड़काउ धर्म संसद नहीं हुई ये धर्म संसद और हिंदू महाँ पंचायत कहा हो रही थी, हरिद्वार में हो रही थी, रुड़की में हो रही थी, उत्तर प्रदेश में हो रही थी यहीं नहीं, 36 गड़ तक में काली चैरण महराज ने भड़काउ बयान दिये थे महात्मा गांधी के खिलाफ तिल्ली में हिंदू महाँ पंचायत हुई थी, जंतर मंतर में मुसल्मानों के खिलाफ भड़काउ नारे लगाए गए थे ऐसी कभी भी कोई भड़काउ धर्म संसद वहां नहीं होई और जब नुपूर शर्मा ने भड़काउ बयान दिये थे हज़रत मुहमद साहब के खिलाफ तो किस राज़े ने उनके खिलाफ F.I.R दर्ज किया महराश्ट ने, महराश्ट पुलीस उनके घर पहुँची महराश्ट पुलीस ने ये भी कहा कि जो भिवंडी पुलीस टेशन में इनके खिलाफ मामला दर्ज है, हमारे पास उनको गिरफतार करने के तमाम सुबूत मौझूद है मगर नुपूर शर्मा उड़ंचू हो गए है, गायब हो गए है ऐसा ही केस उनके खिलाफ पक्षि मंगाल में भी दर्ज है मगर ऐसा केस दर्ज हुआ महराश्ट में महराश्ट की सरकार उद्धर ठाकरे ने हमेशा ये प्रमान देने का प्रयास किया कि हम इस राज में हिंदू-मुसलिम दंगे नहीं होने देंगे लोगों को दोफार नहीं करने देंगे नफरती सियासत को पनपने नहीं देंगे उन्हें लगाता है इस बात का प्रमान किया अब मैं बात करता हूँ अरनब गुस्वामी और कंगना रनावत को जो टार्गिट किया गया सबसे पहले कंगना रनावत की बात करते हैं कंगना रनावत का जिस तरह से ओफिस का एक हिस्सा BMC ने बुल्डोजर की जरी ठाया मैंने खुद उसकी कड़े शब्दों में आलोशना की थी दोस्तों और फिर अदालत ने विक्की ये खलत था मगर कंगना रनावत की एक और प्रिष्ट भूमी थी कंगना लगातार उद्धव ठाकरे के बेटे पर निशाना साथ रही थी सुशान सिंग राजपूत को लेकर यही नहीं रिपब्लिक निउज लगातार इस तरह की कॉंस्परिसी थियोरीज जो है वो डाल रहा था या कम से कम इनका प्रचारत अंत्र डाल रहा था कि इस हत्या के पीछे कथित तौर पर आदित ठाकरे का भी हाथ है इस तरह की बाते इस तरह की मंगढंत बाते की जा रही थी और आज करीब दो साल हो गएं दोस्तों ना CBI कोई प्रमाण पेश कर पाई है एम्स ने जो मेडिकल जाज की थी उसमें भी कुछ अनापशनाप सामने उभर कर नहीं आया है बावजूद इसके महराश सरकार पर निशाना साधा जा रहा था देश की संग्ये ढाचे की धज्याड आते हुए बिहार पुलीस मुंबई पहुँच जाती है और अपना काम करती है मगर उनके काम में किसी तरह की कोई रोकटोक नहीं की गई सबसे बड़ी बात ये कि ना सिर्फ महराश सरकार पर बरकिनकी पालतू मीडिया ने उनके बेटे पर निशाना साथा अब इसके बाद आप एक पिता की क्या प्रतिक्रिया सोचते होंगी मैं फिर कहता हूँ जब आप एक राज्य के बुख्यमंत्री हों तब आपको एक पिता के तौर पर प्रतिक्रिया नहीं देनी चाहिए मगर क्या उस मीडिया ने शालीनता और गर्मा की हदों को लांगा क्या उन्होंने जूट नहीं बोला क्या उन्होंने रियाच शक्रवर्ती और उनके परिवार पर जूटा प्रचार नहीं चलाया क्या ये हकीकत नहीं है क्या इन बातों की जर्चा नहीं की जानी चाहिए ये सब होता रहा जिस पत्रकार को एक हफ़ते तक जेल में रखा गया था क्यों रखा गया था क्योंकि उसकी वज़ा से उस पर आरोग था कि एक व्यक्टी ने आत्मात्या की उसके खिलाब दो चार शीट दाखिल किये गया है उसकी वाटसाप में बाचीट में बात सामने उभर कर आए कि जब पुलवामा में हमला हुआ था और हमारे चालीस जवान शहीद हुए थे तब इस आदमी ने कहा था अरे भारती जवानों की मौत हुई है फिर एक न्यूस चैनल ऐसा कैसे दावा कर सकता है कि हमारी जीत हुई सिर्व इसले कि तुम्हें टियारपी बहतरीन मिली तब तुम्हें ऐसे दावे करोगे ये सब कुछ मुंबई पुलीस की चार शीट में था अरनब गोस्वामी के खिलाफ टियारपी खोटाला व्यक्ति को आत्महत्या करने पर मजबूर करने का आरोप मगर हकीकत ये थी कि अरनब गोस्वामी भारती जन्ता पार्टी के प्रचार का एक एहम हिस्सा था जाहिर सी बात है नफरत लाजूई थी उद्धव ठाकरे पर निशाना साधना बहुत जरूरी था इसके अलाबा जब शिवसेना बीजेपी के साथ थी तब से ही भारती जन्ता पार्टी के कोशिश जा रही थी और उख क्या कोशिश थी कि शिवसेना के प्रभाव को कम किया जाए भारती जन्ता पार्टी ही सही माएने में हिंदुत की ठेकेदार बन जाए आज भी जो ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि शिवसेना को खत्म कर दिया जाए आपको क्या लगता है एकनाच शिंदे दो तिहाई विधायकों के साथ बीजेपी में शामिल हो भी जाएं तो वो शिवसेना थोड़ना रहेंगे ये लोग चाहते हैं शिवसेना खत्म हो जाए ताकि महराश के अंदर सिर्फ बीजेपी ही हिंदुत की ठेकेदार बन जाए और उद्धव ठाकरे हिंदुत का एक नया चहरा सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें नफरत ना जिसमें आपसी भाई चारा हो इन तमाम चीजों से डरती है पीजेपी